Hello and welcome to my channel. मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं पत्ता गोभी की पकौड़ी बनाई हूँ। आप इसको किसी भी तरीके से खा सकते हैं। बहुत अलग अलग तरीके के हर जगह बनाए जाते हैं। तो मैंने सिंपल तरीके से बताया है। नेक्स्ट टाइम और भी अलग तरीके से बताऊँगी। तो करना क्या है, बंदा गोभी ले लेना है। तो मैंने हाफ़ लिया है और उसको अच्छी तरह से महीन महीन काट लेना है। उसमें besan डालना है, ढेर सारा प्याज डालना है। आप चाहे तो चावल का आटा भी डाल सकते हैं। और ये अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट है। मिर्ची अपने हिसाब से ले लीजिए, कुछ मसाले ऐड करने हैं। तो ये जीरा पाउडर है, धनिया पाउडर है, काली मिर्च है, हल्दी है थोड़ा सा। तो कुछ बेसिक मसाले हैं, आप चाहे नमक है, आप चाहे तो कुछ मसाले ऐड करिए या फिर आप स्किप भी कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा garam masala भी लिया है और ये अजवाइन है। besan के हर हर एक चीज़ में अजवाइन ज़रूरी, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये थोड़े थोड़ा थोड़ा सा नींबू भी मैंने इसमें ऐड किया है। आप चाहें तो दही भी डाल सकते हैं और इसको थोड़ा थोड़ा करके इसको पानी डाल के करना है। और बंदा गोभी में याद रखिएगा, बंदा गोभी में भी पानी होता है, क्योंकि धोया हुआ है तो तुरंत ही मैंने तो उसमें थोड़ा पानी है तो पानी अपने हिसाब से थोड़ा सा रुक के मिलाइएगा। और एक तरफ़ मैंने तेल गरम करने के लिए बैठा दिया है। और ये पकौड़ी का कोई शेप में मत बनाइएगा, बस ऐसे ही डालना है। और क्योंकि गोल गोल मत बनाइएगा तो ऐसे ही टुकड़ा टुकड़ा में डालिएगा ना, बहुत अलग से ना फैला फैला पकौड़ी बनता है, थोड़ा अलग शेप में तो इसका और ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो आप गोल शेप में जो बनाते हैं वो besan का नॉर्मल पकौड़ी होता है, तो इस तरह से इसका पकौड़ी बनाइए, बहुत टेस्टी लगता है। आप इसको गर्मा गर्म टमाटर की चटनी के साथ या फिर नॉर्मल टमाटो सॉस और चाय के साथ लीजिए, बहुत अच्छा लगता है। तो ये बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं और बच्चे के लिए अगर बना रहे तो मिर्ची स्किप कर दीजिएगा और इसको गर्मा गर्म इस तरह से कुरकुरा तलिए लाल होने तक और इसका लुत्फ़ उठाइए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ Subscribe Share ज़रूर करिएगा। और ये देखिए बन की पकौड़ी तैयार हो गए हैं और आप भी बनाइए और बताइएगा ज़रूर। Thanks for watching my video. Bye.